आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, let's start the question. Question here is rods and cones are modified. तो यहाँ पे हमें पूछा गया है कि जो Rods और कोन्स हैं, these are basically the photoreceptor cells जो कि लाइट को रिसीव करते हैं। ये गिवन ऑप्शन में से कौन से टाइप के न्यूरॉन्स होते हैं, राइट right, तो स्टार्ट करेंगे यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट से जो दिया गया है मल्टीपोलर न्यूरॉन्स, राइट। तो ये जो हमारा ऑप्शन है वो यहाँ पे गलत होता है बिकॉज मल्टीपोलर न्यूरॉन्स की अगर हम बात करें तो ये जो है हमारे टाइप होते हैं न्यूरॉन के that processes a single axon and many dendrons, right. इसमें जो है सिंगल एक्सॉन होता है और बहुत सारे जो हैं डेंड्राइट्स होते हैं। ओके, आफ्टर दैट देखेंगे सेकंड ऑप्शन। सेकंड ऑप्शन जो है हमें दिया गया है यूनिपोलर न्यूरॉन। तो ये जो हमारा ऑप्शन है वो भी यहाँ पे गलत होता है। यूनिपोलर न्यूरॉन की अगर हम बात करें तो ये जो हमारे न्यूरॉन हैं इनमें जो है एक ही प्रोसेस होती है जिसे हम न्यूट्राइट कहते हैं और ये जो प्रोसेस है ये एक्सटेंड करती है from the central body. After that देखेंगे थर्ड ऑप्शन। थर्ड ऑप्शन जो है वो हमें यहाँ पे दिया गया है बाईपोलर न्यूरॉन्स, राइट। तो ये जो हमारा ऑप्शन है वो यहाँ पे बिल्कुल सही होता है बिकॉज ये जो है टाइप है हमारे न्यूरॉन के जिसकी टू एक्सटेंशंस होती हैं, एक यहाँ पे एक्सॉन होगा और एक जो है डेंड्राइट होता है। आप यहाँ पे डायग्राम भी देख सकते हैं। डायग्राम में क्लियरली आप नोटिस करेंगे कि जो Rods और कोन्स हैं ये हमारे मॉडिफाइड न्यूरॉन्स होते हैं। लास्ट ऑप्शन दिया गया है नन ऑफ दीज, तो ये ऑप्शन भी हमारा यहाँ पे गलत है। So correct answer remain option third और रिमेनिंग जो है वो हमें रॉन्ग ऑप्शंस दिए गए हैं, राइट।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।